दोस्तो आज के इस वीडियो में हम आपको टीम इंडिया की पूर्व कप्तान महेंदर सिंग धोनी से जुड़ी कुछ रोचक बाते बताने जा रहे हैं जिससे उनके फैंस भी अंजान हैं टीम इंडिया के कैप्टन कूल कहे जाने वाले महेंडर सिंग धोनी से जुड़ी हर बात को उनके चाहने वाले जानना चाहते हैं बाइक कलेक्शन हो या फिर फार्मिंग का शौक या सबी बाते तो धोनी के बारे में हर किसी को पता होगी लेकिन आज हम उनके जीवन से जुड़ी कुछ मज़ेदार और रोचक बाते बताने जा रहे हैं साथ जुलाई 1981 को जारखंड के राची में महेंडर सिंग धोनी का जन्म हुआ था एक साधारन परिवार से तालुक रखने वाले महेंडर सिंग धोनी कभी बल्लेबाज नहीं बनना चाहते थे वह शुरू से फुटबॉल गुल की पर बनने का शौक रखते थे लेकिन उन्हें किसमत क्रिकेट के मैदान पर ले आई साल 2004 में बांगला देश के खिलाप धोनी ने एक दिवसीय मैच में टीम इंडिया के लिए डेब्यू किया और उन्होंने शतक लगा कर अपने इस डेब्यू को हमेशा के लिए यादगार बना दिया यह बात तो हर कोई जानता है कि धोनी को हम कैप्टन कूल के नाम से जानते हैं इसकी वज़ा यह है कि धोनी शानत रहकर अपनी रन नीतियों को अंजाम देने के लिए पैचाने जाते हैं तो चाहे मैदान पर परिस्थिती कुछ भी हो 2007 से 2016 तक उन्होंने टीम इंडिया की कप्तानी की जिस तोरान 2007 में ICC T20 World Cup और 2011 में ICC Cricket World Cup में उन्होंने जीत दिलाई थी यह जीत कई माईने में एहम थी क्योंकि भारत का 28 सालों का ट्रॉफी जीतने का इंतजार खत्म हुआ था धोनी के साथ साथ उनकी नंबर 7 की जर्सी भी काफी खास मानी जाती है उन्होंने अपने पूरे अंतरास्टिय करियर में इसी नंबर वाली जर्सी पहनी जो उनके लिए लग्की नंबर भी माना जाता है बात जब धूनी की हो और उनके हेलिकाप्टर शॉट की चर्चा ना हो ये तो बिल्कुल भी संभाव नहीं है हेलिकाप्टर शॉट को लोग प्रिये बनाने का श्रे भी धूनी को ही जाता है वह हमेशा यॉरकर गेंद पर इस तरह के शॉट खेलती थे महीनरु सिंग धूनी को पद्म भूशन और राजीव गांधी खेल लत्म पुरुसकार से भी सम्मान किया जा चुका है 15 अगस 2020 को धूनी ने अंतरास्टे क्रिकेट से सन्यास देले की घोशना कर दे थी क्रिकेट के अलावा धूनी को भारती सेना में लेफटिनेंट करनल के रैंक की प्राप्ती भी है सोशल मीडिया पे हम धूनी की जितने भी तस्वीर देखेंगे उसमें वह अलग-अलग हेयरस्टाइल में नजर आते हैं जिससे ये पता चलता है कि वह अलग-अलग हेर स्टाइल के कितने शौकीन है। शुरू में वह जॉन अब्राहम के बहुत बड़े फैन हुआ करते थे इसलिए उन्होंने लंबे बाल रखना शुरू कर दिया था। महिंद्र सिंग धुनी ने अपने कप्तानी में वन-डे इतिहास में 100 स्टमपिंग का रिकॉर्ड बनाया था। और ऐसा करने वाले वह पहले विकेट कीपर थे। वह क्रिकेट इतिहास में एक मात्र ऐसे कप्तान है जिन्होंने टीम के विकट कीपर की रूप में काम किया है और अपनी टीम फूतीन प्रमुक ICC T20 वर्ल कप, ICC क्रिकेट वर्ल कप और ICC Champions Trophy का खिताब जिताया है ऐसी और जनकारी के लिए देखते रहें अच्छाजी.com